हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वर्चुअल क्लासेस के मुहिम में हम आपको कक्षा बारह का एक part the girl a girl with basket पढ़ाना शुरू किए थे, जिसमें से आपको पहला पार्ट पढ़ाया जा चुका है। आपको थोड़ा सा पिछला पार्ट बताना चाहेंगे। आपने पढ़ा था विलियम से डगलस जो 1950 में भारत की यात्रा पर आए थे, वह नई दिल्ली से अपनी यात्रा शुरू किए थे। बरेली होते हुए उन्हें रानीखेत तक जाना था। बरेली तक उन्हें ट्रेन से जाना था और बरेली से रानीखेत उन्हें कार द्वारा जाना था। बरेली से रानीखेत के बीच चूँकि उन्हें कार से जाना था, उसके पहले बरेली से दिल्ली ट्रेन के द्वारा जाना था। बरेली से दिल्ली के बीच की घटना आपको बताई जा रही थी कि लेखक हर स्टेशन पर उतरता था और अंग्रेजी बोलने वाले लोगों से बातें करता था। कम से कम तीन लोगों से बात करता था, तब वह किसी एक ऐसे व्यक्ति को पाता था जो अंग्रेजी बोल सके और फिर उससे देश विदेश के टॉपिक पर या उस दिन के मुख्य समाचार पर बातें करके भारत के आंतरिक स्थिति का पता लगाने का प्रयास कर रहा था। आप लोगों ने पढ़ा था लेखक ये सिलसिला कर ही रहा था और लेकिन एक स्टेशन पर उसका यह बात करने का सिलसिला बाधित हो गया था और जैसे ही वो एक स्टेशन पर उतरा तो उसने देखा कि शरारती बच्चों का एक झुंड उसे पूरी तरह से घेर लिया था। ये बच्चे अपने हाथों में हाथ की बनी हुई साधारण सरकंडे की बनी हुई टोकरियाँ अपने हाथों में लिए थे और उसी के बारे में चिल्ला रहे थे। लेखक उनके लैंग्वेज को तो नहीं समझ पा रहा था, लेकिन उनकी भावनाओं को पूरी तरह से समझ रहा था। लेखक ने इन बच्चों के बारे में जो जानकारी उपलब्ध कराया था वो ये था कि ये बच्चे भारत और पाकिस्तान के बीच बंटवारे के दौरान जो शरणार्थी पाकिस्तान से आए थे, उन्हीं शरणार्थियों के बच्चे थे, पुत्र और पुत्रियाँ थे। ये धार्मिक उन्माद के डर से पाकिस्तान छोड़ करके भारत आ गए थे और जब इन्होंने अपनी लंबी यात्रा शुरू किया था तो बहुत गरीब थे ये, इनके पास थोड़ा बहुत सामान था और जब ये अपनी लंबी पदयात्रा शुरू किए तो उसके कुछ ही दिनों के बाद इनका भोजन आदि खत्म हो गया और ये सड़क के बगल गिरे और वहीं मर गए। हम लोग यहाँ तक पढ़े थे। अंतिम लाइन आप देखें, a few days after they started they began to fall by the wayside from the weakness. अपनी यात्रा शुरू करने के कुछ ही दिनों के बाद वे भूख की कमजोरी से सड़क के बगल गिरना शुरू हो गए and died where they fell, और वे जहाँ गिरे वहीं मर गए। हमको यहाँ से पढ़ना है सेकंड पार्ट, तो आप लोग ध्यान से देखें अगले पार्ट में लेखक क्या बताने जा रहे हैं। The children selling baskets were sons and daughters of these refugees. ये टोकरियाँ बेचते हुए बच्चे उन्हीं शरणार्थी लोगों के पुत्र और पुत्रियाँ थे। सन्स माने पुत्र और डॉटर माने पुत्री और रिफ्यूजी माने आपको लिखवाया गया शरणार्थी जो पाकिस्तान से आए हुए थे, वही लोग, उन लोगों के ये पुत्र और पुत्रियाँ थे। They or their parents or relatives had gathered in the cities वे या उनके माता पिता या उनके रिश्तेदार शहरों में इकट्ठित हो, एकत्रित हो गए। सेटिंग अप स्टॉल्स छोटी छोटी दुकानों का निर्माण कर लिए। मैन्युफैक्चरिंग सिंपल आर्टिकल्स साधारण वस्तुओं का आविष्कार करके या बना करके या निर्माण करके trying to make a living in markets उन बाजारों में जीविका कमाने का प्रयास करने लगे ऑलरेडी ओवर क्राउडेड जो पहले से ही भीड़ से भरा हुआ था। यानी जब ये शरणार्थी लोग पाकिस्तान से आए तो शहरों में बस गए, वह उनके रिश्तेदार या उनके माता पिता और वहाँ छोटी छोटी दुकानों को उन्होंने स्थापित किया और उस दुकानों में वे छोटे छोटे साधारण सामान बनाने लगे और उनको पहले से भीड़ से भरे हुए बाजार में बेच करके अपने जीविका कमाने का प्रयास करने लगे। They lived in cloth and grass sheds way lived माने रहते थे, क्लॉथ माने कपड़ा और ग्रास माने घास। वो घास और कपड़े के बने हुए सेट्स मतलब घरों में रहते थे। दैट लाइंड द स्ट्रीट जो सड़क के बगल पंक्तिबद्ध बना हुआ था। The peasants among these refugees इन शरणार्थियों में किसान, पीजेंट मीन्स किसान आपको लिखवाया गया है। इन शरणार्थियों में किसान had been accustomed to little all their lives वे अपने पूरे जीवन भर बहुत कम में गुजर बसर करने के लिए अभ्यस्त हो गए थे। For the annual income of an agricultural family does not exceed on the average, फिर से देखेंगे, for the annual income of an agricultural family does not on the average exceed one hundred dollars a year, क्योंकि एक कृषक परिवार, एग्रीकल्चर माने कृषक फैमिली माने परिवार, एक कृषक परिवार की वार्षिक आमदनी, एनुअल इनकम मतलब वार्षिक आमदनी एक सौ डॉलर प्रति वर्ष के औसत से अधिक नहीं हुआ करती थी। The average unskilled labourer makes thirty cents a day, एक औसत अकुशल मजदूर एक दिन में तीस सेंट कमाता है और less than two dollar a week या एक सप्ताह में दो डॉलर से कम कमाता एक अकुशल मजदूर। There is one meal a day, एक दिन में केवल एक भोजन इनके पास होता था। एन ओनियन, उसमें एक प्याज होती थी, ए पीस ऑफ ब्रेड, एक रोटी का टुकड़ा होता था, a bowl of pulse with milk, दूध के साथ एक कटोरा दाल होती थी। Perhaps a bit of goat cheese, शायद बकरी के दूध का बना हुआ पनीर का एक आध टुकड़ा भी होता था। नो टी, कोई चाय इनके पास नहीं होती थी। नो कॉफ़ी, कोई कहवा नहीं। नो फैट, कोई वसा नहीं। नो स्वीट, कोई मिठाई नहीं। नो मीट, कोई मांस नहीं। One hundred dollars a year, एक वर्ष में एक सौ dollar is not two dollar a week, वह एक सप्ताह में दो डॉलर के बराबर नहीं होता है। येट फिर भी even that small amount is hard to earn by selling baskets to people too poor to buy them. फिर भी यही छोटी सी धनराशि ऐसे लोगों को बेच करके कमाना बड़ा कठिन काम था जो पहले से गरीब थे, जो उन्हें खरीद नहीं सकते थे। फिर से देखें, yet even that small amount is hard to earn, फिर भी इस छोटी सी धनराशि को कमाना बहुत कठिन है बाय सेलिंग बास्केट्स, टोकरियाँ बेच करके टू पीपल, ऐसे लोगों को too poor to buy them, जो इतने गरीब थे कि इनको खरीद ही नहीं सकते थे। That no doubt is the reason, निस्संदेह यही कारण था, these little children descended on me like locust, कि ये छोटे छोटे बच्चे मेरे ऊपर टिड्डों की भांति टूट पड़े। टिड्डा अब लोग समझते हैं एक प्रकार का कीड़ा होता है, अभी इस समय तो टिड्डी दल का प्रकोप भी पूरी तरह से चल रहा है। तो ये सारे बच्चे टिड्डे की तरह मुझ पर उतर गए या टूट पड़े। आई एन अमेरिकन, मैं एक American, was doubtless the most promising market, निसंदेह रूप से मैं सबसे अच्छा खरीदार था। They had seen, जितने लोगों को उन्होंने आज देखा था उन लोगों में मैं उनको सबसे अच्छा बायर, सबसे अच्छा खरीदार लगा, इसलिए बच्चे मुझ पर टिड्डे की भांति टूट पड़े, मारने के लिए नहीं, अपने टोकरियों और अपने पंखों को बेचने के लिए। I hope इतना आप लोग समझ चुके होंगे। अब हम लोग अगले पैराग्राफ की तरफ बढ़ते हैं। लेखक ने क्या रिस्पांस दिया जरा देखें। I bought one tiny basket for a few annas, मैंने कुछ आना में एक छोटी सी टोकरी खरीदा। Another fruit basket for a bit more, थोड़ा सा और ज़्यादा खर्च करके एक फल की टोकरी खरीदा। A beautiful waste paper basket for a rupee, एक रुपये से एक सुंदर रद्दी कागज़ की टोकरी खरीदा। A lovely sewing basket for a rupee, और एक रुपये में एक प्यारा सा सिलाई करने वाली टोकरी, यानी सिलाई वाली टोकरी मैंने खरीदा। A few fans for an anna, एक आना में कुछ पंखे खरीदे। और टू ए पीस, या एक पंखे के दो आना के दर से मैंने कुछ पंखे खरीदे। माई आर्म्स वेयर फिल्ड, मेरी बाहें भर गई थी। And I had spent not fifty cents, और मैंने पचास सेंट भी खर्च नहीं किया था। The children paused in shouting their wares, बच्चे अपने सामान के बारे में चिल्लाते हुए मेरे अगल बगल से गुजर रहे थे। I was prisoner completely surrounded, मैं एक कैदी हो गया था, पूरी तरह से घिरा हुआ, अनेबल टू मूव, हिलने में असमर्थ। The most diligent aggressive vendor was a beautiful girl of nine right in front of me. सबसे परिश्रमी, सबसे आक्रामक विक्रेता थी एक नौ साल की लड़की जो मेरे सामने खड़ी थी।
She had a lovely basket with handle, उसके पास एक मुठिया लगी हुई टोकरी थी। And she wanted a rupee and half for it, और वह इस टोकरी के लिए डेढ़ रुपया, आप देखें ए रुपी एंड हाफ का मतलब डेढ़, वह इस टोकरी के लिए डेढ़ रुपया चाहती थी, और अबाउट थर्टी सेंट्स या लगभग तीस सेंट चाहती थी। She was an earnest pleader, वह बहुत गहराई से निवेदन करने वाली थी। There were tears in her eyes, उसकी आंखों में आंसू थे। She pleaded in begged in tones, वह ऐसे वाणी और ऐसे लहजे में निवेदन कर रही थी, that would wring any heart, जो किसी का भी हृदय द्रवित कर सकता था, पिघला सकता था, या यह कह सकते हैं प्रेरित कर सकता था उसकी उस टोकरी को खरीदने के लिए। कुछ दुकानदार होते हैं जो बड़े ही स्टाइलिश अंदाज में अपने सामान को बेचने का प्रयास करते हैं। बिल्कुल लड़की भी इतनी मेहनत से, इतनी लगन से अपने टोकरी के बारे में बता रही थी लेखक को कि लेखक का भी हृदय द्रवित हो गया और किसी का भी हृदय द्रवित हो जाता। लेकिन हुआ क्या, माई आर्म्स वेर फुल, मेरी बाहें भर गई थी। I had no room, मेरे पास कोई जगह नहीं थी। रूम मीन्स not कमरा, जगह, मेरे पास कोई जगह नहीं थी। Let alone any need for another basket, किसी और टोकरी की ज़रूरत के लिए मेरे पास कोई जगह नहीं बची थी। Balancing my baskets and fans on my left arm, अपने बाएं भुजा पर अपने टोकरियों और पंखों को संतुलित करते हुए I reached into my right coat pocket, मैं अपने दाहिने कोट के पॉकेट में अपने हाथ को पहुंचाया and got a handful of change, और एक मुट्ठी चिल्लर यानी छुट्टा पैसा निकाला। Perhaps fifteen cents in all, शायद वो कुल मिलाकर के पंद्रह सेंट रहे होंगे। Which I deposited in the basket, जिसको मैंने उसी टोकरी में जमा कर दिया। That the young girl held imploringly before me, जिसे वह छोटी लड़की मेरे सामने निवेदन पूर्वक हाथ में लिए हुए खड़ी थी या हाथ में पकड़ कर खड़ी थी। I try to explain, मैंने उसे समझाने का प्रयास किया। That means कि I could not buy the basket, मैं टोकरी तो नहीं खरीद सकता, but extended the gratuity as a substitute, लेकिन एक विकल्प के रूप में मैं दान जरूर दे सकता हूँ। एक्सटेंड माने प्रदान करना या देना, और ग्रेटिट्यूटी माने दान होता है, सब्स्टिट्यूट विकल्प। यानी टोकरी ना खरीदने के विकल्प में मैं तुम्हें ये दान छोटा सा जरूर दे सकता हूँ, लेकिन टोकरी खरीद नहीं सकता। I realised at once what offence I had given, मैंने तुरंत महसूस कर लिया कि मैंने कौन सा अपराध कर दिया है। दिस चाइल्ड ऑफ नाइन, यह नौ वर्षीय लड़की, ड्रेस्ड इन रैग्स, जो चिथड़े पहने थी। चिथड़े का मतलब समझ रहे होंगे फटे चिटे कपड़े, बहुत ही फटे चिटे कपड़े। And on the edge of starvation, और ये भूखमरी के कगार पर थी। एज ऑफ स्टारवेशन का मतलब आपको लिखवा गया भूखमरी का कगार। यह भूखमरी के कगार पर थे। रेज्ड हर चिन, उसने अपने टुड्डी को उठाया। टुड्डी मतलब दाढ़ी जो होती है, दाढ़ी का जो अंतिम पार्ट होता है टुड्डी, अपने टुड्डी को उठाई। रीच्ड इनटू द basket, टोकरी में पहुँची। And with all the pride and graciousness of a lady, और एक महिला के संपूर्ण गर्व और शान के साथ। यद्यपि नौ साल की थी, लेकिन उसके अंदर जो शान और स्वाभिमान था वो एक परफेक्ट लेडी जैसा था। अपने स्वाभिमान और शान के साथ handed the money back to me, उसने मेरा धन मुझे लौटा दिया। There was only one thing I could do, अब मेरे पास केवल एक ही चीज़ बचा जो मैं कर सका। I bought the basket, मैंने उस टोकरी को खरीद लिया। She wiped her eyes, उसने अपनी आँखों को पोंछा, स्माइल्ड, मुस्कुराई, and dash down the platform, और प्लेटफार्म की ओर आगे बढ़ गई। Headed for some grass hut, किसी घास के बने झोपड़ी की तरफ आगे गई। That would have at least thirty cents that night, जो उस रात कम से कम तीस सेंट रखता। अर्थात वो ऐसे झोपड़ी में गई जिस झोपड़ी में आज की टोटल कमाई कम से कम तीस सेंट तो होती ही, और टोकरियाँ बिकी होंगी तो और भी तीस सेंट से ज़्यादा धन हुआ होगा उस घर में। I told this story to prime minister Pandit Jawaharlal Nehru. आप जानते हैं कुछ समय 1950 में भारत के राष्ट्रपति, सॉरी भारत के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। तो लेखक ने बताया कि I told this story to Pandit prime minister Pandit Jawaharlal Nehru, मैंने यह कहानी यानी इस छोटी बालिका की कहानी मैंने भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू को सुनाया। I told him it was one reason, मैंने उनको बताया कि यह एक एकमात्र कारण था I had fallen in love with India, कि मुझे भारत से प्रेम हो गया। यानी लेखक को भारत से प्रेम क्यों हो गया, इसकी वजह अगर आपको बताना हो तो आपको सीधा कहना होगा कि उस नौ वर्षीय स्वाभिमानी लड़की के स्वाभिमानी व्यवहार ने लेखक को भारत से प्रेम करने के लिए मजबूर कर दिया। The people I saw in India, लेखक आगे भारतीय लोगों के बारे में कैसे छवि, कैसा विचार अपने दिमाग में प्रस्तुत करा देखें। The people I saw in India, जिन लोगों को मैंने भारत में देखा, those in the village as well as those in high office, उन लोगों को चाहे गाँव में रहते हों तथा ऊँचे कार्यालयों में रहते हों, have both pride and lively sense of decency and citizenship. उनके पास दोनों चीज़ें थीं, गर्व थी और सजीव शान था और नागरिकता और सज्जनता के प्रति। फिर से देखें, Have both pride and lively sense of decency and citizenship, नागरिकता और सज्जनता के प्रति सजीव भावना थी और गर्व की भावना थी, यानी दोनों भावना उनके पास थी। They also have a passion for independence, उनके पास आज़ादी के लिए एक जुनून था। आप जानते हैं कि उसमें भारत नया नया आज़ाद हुआ था, आज़ाद हुए मात्र तीन साल हुए थे, तो लोगों में अपने अंदर एक आज़ादी का जुनून था। सब लोग अपने आज़ादी को लेकर के बहुत ही उत्साहित थे। दिस ब्यूटीफुल चाइल्ड, इस सुंदर लड़की ने, born in squalor and poverty, जो पैदा हुई थी गंदगी में और गरीबी में, is uneducated in both grammar and manners, और जो व्याकरण और आचरण में अशिक्षित थी, बिल्कुल अनपढ़ थी, had given me a glimpse of the warm soul of India, इसने मुझे भारत के दया से भरे हुए आत्मा के दर्शन करा दिए। ग्लिम्स माने झलक होता है, गिव माने देना होता है, यानी इस नौ वर्षीय अप्रशिक्षित अशिक्षित लड़की ने जो गंदगी में पैदा हुई थी, इसने लेखक को भारत के सजीव आत्मा के दर्शन करा दिए और लेखक को मजबूर होना पड़ा भारत से प्रेम करने के लिए।